दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, जानेंगे शोरूम में electrical wiring work किस तरह से किया जाता है। ये हमारा पार्ट टू है जिसमें हम wiring diagram के साथ यहाँ पे लाइट लगाएंगे और यहाँ पे आपकी जो भी स्विच बोर्ड है उसकी कनेक्शन करेंगे, वायरिंग करेंगे, कंप्लीट करके आपको दिखाने वाले हैं लाइट चालू करके। पार्ट वन अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं तो एंड स्क्रीन में भी आपको मिल जाएगा, जिसमें हमने आपको दिखाया है किस तरह से फॉल सीलिंग के अंदर वायरिंग किया जाता है, किस तरह से कौन सा सर्किट डाला गया है या किस तरह से वायर डालते हैं। इस वीडियो में हम लाइट लगाएंगे, वो भी डायग्राम के साथ आपको दिखाएंगे किस तरह से आर वाई बी को डिवाइड करके लाइट को लगाते हैं और यहाँ पे कंप्लीट इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं कि इसकी कंप्लीट वायरिंग किस तरह से होती है जब भी हमारा फॉल सीलिंग रेडी हो जाता है। तो तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए, सुनिए, समझिए। तो जैसे कि यहाँ पे फॉल सीलिंग के अंदर लाइट का जो साइज है वो कटिंग हो गया है और यहाँ पे पेंट भी कर दिया गया है क्योंकि सिंगल कोट पेंट ज़रूरी है या तो फाइनल कोट। और यहाँ पे इस शोरूम के अंदर वाल में जो भी ग्लास के लिए यहाँ पे चैनल लगाने हैं वो लग गए हैं और जो भी प्लाईबोर्ड है वो सब लगा दिया गया है। यहाँ पे थोड़ा सा लाइट का प्रॉब्लम है पर कुछ लाइट हम जलाए हैं, फिर भी कोशिश करेंगे आपको बेटर तरह से पूरी तरह से दिखाई दे और समझ में आए। तो यहाँ पे हमारा स्विच बोर्ड का वायर है, जैसे कि पिछले वीडियो में हमने आपको दिखाया था। यहाँ पे मेन वायर भी है, स्विच का जो भी ब्रांच यानी लाइट का वायर है वो भी है और यहाँ पे लाइट भी है। लाइट हमारा स्पॉट लाइट है, रिसेडेड लाइट है और पैनल लाइट जिसे डाउनलाइटर लाइट या सीलिंग लाइट के नाम से भी जाना जाता है। तो जो भी यहाँ पे रिसेडेड लाइट है इन सब के अंदर आप देखेंगे तो वायर हमने वन पॉइंट फाइव मीटर, दो मीटर, टू मीटर के आसपास मैंने जोड़ लिया है। और जो स्पॉट लाइट है या पैनल लाइट है, किसी भी लाइट में दो वायर का कनेक्शन करना होता है, एक न्यूट्रल एक फेज। तो बस वायर आपको कनेक्शन कर लेना है। और यहाँ पे क्यों हमने वायर जोड़ा है, क्योंकि हमें बहुत से लाइट है एक ही से लूपिंग करना है, यानी एक स्विच दबाएंगे तो दो जलेगा और उसी को आर से मल्टीपल यहाँ पे हम लूप करेंगे। तो बस अब चलिए हम लगाते हैं। लगाने के लिए आप जिस साइड से बेटर समझे उस साइड से स्टार्ट कर सकते हैं, कनेक्शन कर सकते हैं, पर हम आपको दिखाएंगे इसलिए थोड़ा सा कुछ जगहों से दिखाएंगे जो इजी वे आपको समझ में आए। तो जो ये येलो कलर का बॉर्डर है ना, जो सीलिंग से हमारा थोड़ा सा डाउन है, इसी के अंदर हम लाइट लगाने वाले हैं।
एक साइड हमारा रिसेडेड लाइट होगा, दूसरे साइड स्पॉट लाइट होगा, मिक्स है इसके अंदर, क्योंकि एक साइड से वॉल पे फोकस चाहिए, एक साइड से सिर्फ हमें रोशनी चाहिए। तो रिसेडेड लाइट हमने एक लगाया है और यहाँ पे वायर ये निकल गया और ये हमारा रिसेडेड लाइट का है जो लूप होगा। चलिए एक लगाते हैं और बहुत सारे लाइट यहाँ पे लगा करके दिखाते हैं। ऐसे कुछ करना नहीं होता है, बस इसके अंदर जैसे ये वायर है ना, हमने डाल दिया और बस यहाँ पे किसी भी लाइट को जब सेलिंग में लगाते हैं उसमें क्लिप रहता है जिससे वो लॉक हो जाए सेलिंग के अंदर। बस उस क्लिप को या हम कहें क्लैंप को इस तरह से दबाएंगे, इसके अंदर डालेंगे और इस तरह से हमारा लाइट लग जाएगा। ओके, अभी ये रिसेडेड लाइट है, नीचे आ जाएगा, साठ डिग्री तक मुड़ जाता है हमारा। तो बस नीचे उसे रखे या ऊपर रखे, बाद में जगह ज़रूरत के हिसाब से एडजस्ट कर लिया जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, बस लगाते चलना है। कनेक्शन के लिए आपको डायग्राम के हिसाब से हम आपको समझाना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले जिस लाइट का वायर है और कनेक्शन अभी नहीं कर रहे हैं तो सिर्फ अभी लाइट लगा रहे हैं, तो इस बात का ध्यान रहे कि लाइट को लगा रहा है। कनेक्शन के समय कनेक्शन को हम आपको समझा देंगे और दिखा देंगे डायग्राम के हिसाब से। इस तरह से एक लाइन हमने पूरा लगा दिया है यहाँ पे। अब इसके अंदर ये तो हो गया, अब हमें लाइट लगाना है कुछ पैनल लाइट, उसके अंदर भी हमारा वायर जो है लूपिंग करके है। तो चलिए सबसे पहले क्या करते हैं, हम जो लगाने वाले हैं ये राइट साइड येलो कलर का जो बॉर्डर है जिसमें अभी लाइट हम लगाएं, उसके राइट साइड जो है ये पैनल लाइट हम लगाने वाले हैं। इसमें भी वायर हमने ज्वाइंट कर लिया है। थोड़ा सा आपको कन्फ्यूजन होगा पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा और सुनिएगा समझिएगा। ये जो देख रहे हैं मार्क ना, इसी लाइन में हम लगाने वाले हैं ये होल। तो बस अब चलिए इसके अंदर कैसे लगाएंगे, सिंपल है, जिस तरह से अभी जो लाइट लगाए हैं उसी तरह से हमें लगाना है। तो अब लगा करके हम आपको दिखाते हैं। जैसे यहाँ पे चलते हैं, इसके अंदर वायर है, हमने फिर राइट साइड इधर हमने कर दिया है वायर को, क्योंकि इधर से ही वायर हमारा है उसी में कनेक्शन होगा। और इस तरह से क्लिप को ऊपर करके और वायर कोई नहीं दबे, इजी वे हमारा लग जाता है, कोई दिक्कत नहीं होता है। इसी तरह से जितना लाइट हमें लगाना है उतना हम लगा लेते हैं। कनेक्शन अभी किसी लाइट का हम नहीं कर रहे हैं, कनेक्शन के समय डायग्राम से समझ लेंगे। तो इस तरह से जितना भी लाइट लगाना है उतना लाइट आप लगा सकते हैं। कहीं पे कम ज़्यादा लाइट रहता है, हर शोरूम में थोड़ा सा जगह के हिसाब से लाइट कम ज़्यादा हो जाता है। इस तरह से हो जाने के बाद अब हम जो लाइट लगाएंगे उसमें कनेक्शन भी साथ में करेंगे। तो सबसे पहले लाइन नंबर वन, आपने पहले वाली वीडियो को देखा होगा तो लाइन नंबर हमारा किधर है, इसके लेफ्ट साइड ये वाला लाइन नंबर वन है। इसके अंदर हम कनेक्शन करेंगे और लाइट भी लगाएंगे। तो ये हमारा लंबा है और ये जा करके हमारा फिर यहाँ पे घूम रहा है। तो इसके अंदर हमारा बारह वाट का लाइट लगेगा। देखिए वाटेज रोशनी और जगह के हिसाब से होता है। ये बारह वाट है, कुछ लाइट यहाँ पे तीस वाट का है, कुछ लाइट हमारा छत्तीस वाट का है। छत्तीस वाट स्पॉट लाइट है। ये पैनल लाइट हमारा जो है बारह वाट का है, रिसेडेड लाइट जो है वो तीस वाट का है।
तो जगह के हिसाब से वाटेज भी चेंज हो जाता है। बस इसमें करना कुछ नहीं है, इसमें भी दो वायर है, हर लाइट में दो वायर होता है। अब इसे चलिए हम यहाँ पे लगाते हैं। लगाने के लिए सबसे पहले इसके अंदर हाथ डालेंगे और जो वायर है उसे हम निकाल लेंगे। पाइप में अगर फिक्स रहता है थोड़ा दिक्कत होता है, हर जगह पॉइंट ज़रूरी है बराबर डालना। फ्लेक्सिबल इसीलिए डाला जाता है ताकि कहीं पे पॉइंट चेंज होता है या लाइट का जगह चेंज हो जाता है, इजी वे हम निकाल लेंगे। यहाँ पे एक न्यूट्रल एक फेज, फेज हमारा रेड है और ब्लैक न्यूट्रल है। यहाँ ड्राइवर वाले वायर या कह सकते हैं लाइट का दो वायर है, उसके अंदर कनेक्शन किए, टेप लगाए और इसके अंदर लाइट को इस तरह से लगा दिए। सबसे पहले रेड हमने कनेक्शन किया है, उसके बाद येलो, उसके बाद ब्लू, यानी आर वाई बी ये हो गया। एक स्विच दबाएंगे तो आर होगा, उसके बाद वाई वाले को दबाएंगे, उसके बाद बी वाले को, फिर उसके बाद बी के बाद are start कर देंगे। ये जैसे रेड का फेज, फिर इसके अंदर कनेक्शन हम कर रहे हैं। अगर आप यहाँ डायग्राम पे देखेंगे तो हमने इसी तरह से यहाँ पे बनाया है आर वाई बी। इसी तरह से आपको लाइट लगाना है और कनेक्शन करते हुए चलना है ताकि कहीं पे एक स्विच ऑन कर दें और सब स्विच ऑफ कर दें तो लगभग हर जगह पे रोशनी हो जाए। अल्टरनेटिव इसी तरह से कनेक्शन किया जाता है डिवाइडेड करके। तो इस तरह से फटाफट हम यहाँ पे लाइट को लगा रहे हैं। इसी तरह से आपको लाइट को लगा लेना है। लाइट लगाते समय कनेक्शन कुछ नहीं है, बस यहाँ पे बस अल्टरनेटिव हम कनेक्शन कर रहे हैं कि एक ही स्विच से बहुत सारा डिवाइडेड हो जाए। तो यहाँ पे डिवाइडेड हम कनेक्शन करते जा रहे हैं। यहाँ पे हम आते हैं तो ज्वाइंट भी है हमारा, क्योंकि आप देखेंगे पिछले पार्ट में तो यहाँ पे एक फ्लेक्सिबल ला के हमने छोड़ दिया था, तो उस फ्लेक्सिबल को हम निकालेंगे और यहीं पे ज्वाइंट कर लेंगे और इसके बाद लाइट को लगा देंगे। इसी तरह से जितना लाइट है सबको यहाँ पे लगा लेंगे और इस लाइन का हमारा ये क्लियर हुआ लास्ट ये लाइट लगा करके। अब इस लाइट के बाद हम आते हैं येलो वाले के सेंटर, यानी जो बीच में डाउन है यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। अब ये ध्यान रहे, ज़रूरी नहीं है कि हमारा लास्ट में रेड आया या येलो आया वही यहाँ से स्टार्ट करेंगे, अल्टरनेटिव कर देंगे। यहाँ से आप वाई स्टार्ट कर सकते हैं, येलो स्टार्ट कर सकते हैं, कोई एक गैप करके। यानी रेड का अगर कोई अलग अलग फेज है तो सिर्फ रेड दबाने से अलग अलग जगह पे लाइट जले ताकि हर जगह पे रोशनी हो जाए, येलो से अल्टरनेटिव हो जाए, बस यही करना होता है। बस इसी तरह से जहाँ पे वायर का हमारा ज्वाइंट है उसको प्रॉपर तरह से ज्वाइंट करेंगे और जो भी कनेक्शन करेंगे किसी भी प्रकार का लूज नहीं होना चाहिए, फुल टाइट होना चाहिए। प्रॉपर तरह से टेप लगाइए और कनेक्शन करिए और इसी तरह से लाइट लगाते हुए चले जाइए। जैसे यहाँ भी हमारा ज्वाइंट है तो अच्छी तरह से यहाँ पे सभी रेड आपस में, सभी ब्लू आपस में, सभी येलो आपस में जोड़ेंगे और यहीं पे जिससे आपका होता है रेड येलो ब्लू हो सकता है। यहाँ पे जो हम दिखा रहे हैं इसी तरह से आपको अलग जगह पे जाएंगे तो लाइट का अप डाउन हो जाए, तो रेड येलो ब्लू जो है उसे आप डालिए और वहाँ पे कनेक्शन कीजिए। और इसी तरह से ये जो है सेलिंग में यहाँ पे वायर जोड़ करके, ये क्योंकि सामने वाले से लूपिंग करना है तो यहाँ पे वायर बस डाल रहे हैं और लाइट को लगा दे रहे हैं। अब बस हमें लगाना है यहाँ पे ये येलो वाले के इस साइड कनेक्शन करेंगे। अब कैसे, इसके अंदर कनेक्शन करने के लिए स्पॉट लाइट लेंगे, क्योंकि कुछ हमें स्पॉट लाइट लगाना है, क्योंकि बीच में ज़रूरी नहीं है रिसेडेड लाइट लगाए, साइड में हम लगा देंगे। जैसे यहाँ पे स्पॉट लाइट हम लगा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे रैक है उस पर रोशनी चाहिए। अब इसके बाद वाले पे हम यहाँ पे लगाएंगे रिसेडेड लाइट। रिसेडेड लाइट जो है ये हमें वॉल पे फोकस बनाना है इसलिए लगा रहे हैं। ओके, इसके बाद फिर हम यहाँ पे लगा रहे हैं स्पॉट लाइट। इस लाइन में स्पॉट लाइट ही लगाएंगे क्योंकि बीच में रोशनी ज़रूरी है। जहाँ पे पैनल लाइट की ज़रूरत है, आपको फोकस की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे पैनल लाइट लगाएंगे। जहाँ पे सिर्फ रोशनी चाहिए, फोकस नहीं चाहिए, वहाँ पैनल लाइट है। जहाँ फोकस चाहिए वहाँ पे स्पॉट लाइट। जहाँ पे बिल्कुल एक वाल है वहाँ पे रिसेडेड लाइट। इस तरह से वो लाइट को हम यहाँ पे लगा लिए। लाइट लगाने के बाद एक लाइन और हमारा बचता है जो हमें कनेक्शन भी करना है और लाइट भी लगाना है। तो चलिए चलते हैं फ्रंट साइड, यानी यहाँ पे और यहाँ पे लेफ्ट साइड देखेंगे तो ये लाइन हमारा पूरा बाकी है। आगे चल के तीन तीन लाइट का भी कनेक्शन इसी लाइन में होगा। तो यहाँ पे ये निकाल लिए, इसके अंदर लाइट हम लगाएंगे। बस सिंपल है, red yellow blue, red yellow blue, इसी तरह से कनेक्शन करते हुए आगे चलेंगे। अब यहाँ पे ज्वाइंट है तो अच्छी तरह से ज्वाइंट कर लेंगे। ध्यान रहे ज्वाइंट कभी भी लूज नहीं होना चाहिए, टेप लगाने में कहीं कमी नहीं करना है। अगर लूज रहेगा ना कनेक्शन कोई भी तो हीट होता है और फिर फॉल्ट वहाँ से क्रिएट हो जाता है। तो यहाँ पे ध्यान रहे किसी तरह का लूज नहीं होना चाहिए। मैं बार बार हर वीडियो में बोलता हूँ, कहीं से भी मिस नहीं करना है, कनेक्शन करते समय लूज नहीं होना चाहिए। इस तरह से यहाँ पे जो भी लाइट है, कनेक्शन है सेलिंग में, वो हमारा कंप्लीट यहाँ पे हो गया। अब इसके बाद हमें स्विच बोर्ड लगाना है, कुछ एसी का भी बोर्ड है उसकी कनेक्शन हम करेंगे। तो सेलिंग में प्रॉपर तरह से यहाँ पे लाइट हमने लगा दिया है। अब चलेंगे वॉल के साइड। वॉल में एक ये एसी का बोर्ड है, दूसरा हमारा ये है। इसके अंदर सिंपल है, चलिए कनेक्शन हम करते हैं। वायर निकालेंगे, ग्रीन हमारा बॉडी अर्थ है सेफ्टी के लिए, रेड हमारा फेज है, ब्लैक न्यूट्रल है। यहाँ पे कनेक्शन करने के लिए सॉकेट के ऊपर वाले पॉइंट में ग्रीन वायर का कनेक्शन कर लेंगे, यहाँ पे न्यूट्रल का कनेक्शन कर लेंगे सॉकेट में। एम सी बी में यहाँ पे फेज लाइन रेड इनपुट हो जाएगा। कनेक्शन करने के बाद एक छोटा सा वायर का टुकड़ा लेंगे और एम सी बी के आउटपुट वाले वायर यानी पॉइंट में कनेक्शन करेंगे और इसी वायर को सॉकेट के अंदर यहाँ पे कनेक्शन कर लेंगे। ये कनेक्शन कंप्लीट है। बस इस बोर्ड के अंदर इस वायर को डालते हैं, क्योंकि यहाँ पे प्लाई बोर्ड लगा है तो हाइट और गहराई बोर्ड का ज़्यादा है, इसलिए पाइप हमने नहीं कटिंग किया। अगर बोर्ड रहता फाइनल तो कटिंग करना होता।
इस तरह से इस बोर्ड की फिटिंग कर लिए। इसी तरह से दूसरा जो एसी का बोर्ड है उसके अंदर भी सेम कनेक्शन होगा, बोर्ड फिटिंग कर लेंगे। अब इसके बाद चलेंगे हम स्विच बोर्ड के साइड। यहाँ पे हमारा स्विच बोर्ड है, नीचे हमारा पावर बोर्ड भी है। सबसे पहले अलग अलग वायर करते हैं। ये मेन वायर है हमारा, जिसके अंदर फोर एम एम और टू पॉइंट फाइव एम एम का वायर है। इस टेप को हटाते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे अलग अलग वायर के ऊपर मार्किंग है, line number one, line number two. तो यहाँ पे फटाफट हम सबसे पहले टेप लगा लेते हैं याद रखने के लिए। ज़रूरत के हिसाब से कभी भी आपको सीरियल बाई कनेक्शन करना है तो कर सकते हैं। ऐसे आप चाहें तो हटा दीजिए। सभी न्यूट्रल, जो भी पॉइंट का न्यूट्रल है, सभी वायर को इकट्ठा कर लिए। ये फ्लेक्सिबल थोड़ा बड़ा है, हटा दिए। इसमें फोर एम एम का जो ब्लैक वाला वायर है उसको हम यहाँ पे पी वी सी बीच में से रिमूव करेंगे और इसी में ज्वाइंट कर लेंगे। इस बोर्ड के लिए जो नॉर्मल हमारा लोड है वो फोर एम एम से हम चलाएंगे, क्योंकि बहुत सारे ड्राइवर हैं। टू पॉइंट फाइव से भी चलेगा, लेकिन फोर एम एम बेस्ट होगा क्योंकि वायर की लंबाई भी हमारी ज़्यादा है। तो यहाँ पे सभी न्यूट्रल को आपस में जोड़ करके टेप लगा दिए। ओके, अब इसके बाद जो भी हमारा यहाँ नीचे सबसे पहले वायर को डालते हैं और पावर बोर्ड के साइड निकाल लेते हैं। अब इसके बाद जो भी हमारा लाइट का पॉइंट वायर है, जिसे हाफ वायर का है, उन सबको एक बराबर हम कटिंग करेंगे सबसे पहले। उसके बाद इसकी कनेक्शन करने के लिए स्क्रू में थोड़ा थोड़ा यहाँ पे पी वी सी रिमूव करेंगे, यानी पी वी सी को छील लेंगे या कह सकते हैं वायर को छील लेंगे। छीलने के बाद फिर हमें क्या करना होगा, यहाँ पे वायर को ट्विस्टेड बनाना होगा। ऐसे मोड़ते हैं, दबा देते हैं, ठीक है, दो बार, यानी समझिए यहाँ पे वायर को दो बार हो जाता है तो मोटाई बढ़ जाती है और स्क्रू में प्रॉपर तरह से कनेक्शन होता है, लूज नहीं रहता है। तो ये भी ज़रूरी है कि फुल टाइट कनेक्शन करने के लिए एक एम एम का वायर है तो उसे मोड़ दीजिए। तो इस तरह से यहाँ पे ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब लेंगे बोर्ड, अठारह मॉडलर का बोर्ड है और अठारह यहाँ पे स्विच है और सब सोलह एम्पेयर का है, कोई छः एम्पेयर का नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लाइट पड़ेंगे लोड। छः एम्पेयर पे चलता लेकिन लाइफ कम होता। यहाँ पे हम कनेक्शन क्या कर रहे हैं, सब येलो ऊपर दे देंगे, उसके बाद दूसरा आप बी कीजिए या रेड कीजिए, आपकी इच्छा, और सिर्फ लूपिंग करना है। जैसे हम ऊपर सबसे पहले येलो, उसके बाद रेड और नीचे हम यहाँ पे लगाएंगे ब्लू। सभी वायर का कनेक्शन कर लेंगे और सबका फेज एक ही है, ऐसा नहीं है कि रेड येलो ब्लू अलग अलग फेज है, नहीं, हमारा फेज एक ही है। जैसे इन तीनों को वायर को लिए और यहाँ फोर एम एम का जो वायर है इसी में छील करके अच्छी तरह से ज्वाइंट करके इसी में हम टेप लगा देंगे, ठीक है। यहाँ पे कनेक्शन इस बोर्ड का हमारा कंप्लीट हो गया। अब इस बोर्ड को इसके अंदर वायर डाल करके स्क्रू लेंगे, जिप्सन लेंगे, जो ब्लैक कलर का स्क्रू आता है, बहुत तेज़ होता है और ये प्लाईवुड है, इसके अंदर इस तरह से फिटिंग कर लेंगे। बस बोर्ड का लेवल सीधा होना चाहिए। यहाँ पे हम बोर्ड की फिटिंग कर लिए। इसका ऊपर का जो कवर है वो लेते हैं और कवर लगा देते हैं। जिस तरह से सिंपल स्विच बोर्ड होता है उसी तरह से इसका कनेक्शन हो गया।
इसी तरह से अब इसके नीचे हम आते हैं, इसके अंदर क्या करेंगे, ध्यान रहे कि आप नॉर्मल जो हमने कनेक्शन किया है नॉर्मल सॉकेट का ही करेंगे, यानी फोर एम एम से यहाँ छः एम्पेयर सॉकेट का कनेक्शन करने वाले हैं और जो पावर का सॉकेट है वो टू पॉइंट फाइव से करने वाले हैं, क्योंकि हमें सेपरेट सर्किट यहाँ पे पावर पे दे दिया और नॉर्मल स्विच के साथ नॉर्मल सॉकेट का कनेक्शन हमने कर दिया। आप चाहे तो अलग तरह से कर सकते हैं या ज़रूरत के हिसाब से कर सकते हैं। यहाँ पे कनेक्शन सिंपल दो स्विच दो सॉकेट का जिस तरह से होता है उसी तरह से कर करके स्क्रू हम ले करके और यहाँ पे इस बोर्ड का फिटिंग हम कर लिए। ओके, ये कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद हमें करना है लाइन चालू। कुछ दिन बाद यहाँ पे इसके अंदर हमारा लाइन आ गया है, यानी कुछ दिनों बाद, और यहाँ पे स्विच को ऑन करेंगे तो कुछ लाइट हमारा जलेगा। चलिए मोबाइल को थोड़ा इधर घुमाते हैं और यहाँ पे स्विच को दबा रहे हैं तो कुछ लाइट जलेगा। ये देखिए जल रहा है और कहीं पे भी हमारा कोई फॉल्ट नहीं नज़र आ रहा है, सब का सब लाइट हमारा जल गया, यानी कहीं पे भी कनेक्शन हमने मिस नहीं किया है क्योंकि हमने चेक नहीं किया था। और अभी हम यहाँ पे लाइट को जला दिए और ये हमारा जल गया, कहीं प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे बस एसी लगाना है और कुछ रोप लाइट लगाना है। तो फाइनली यहाँ पे जो मॉल है वो कंप्लीट होगा, उस समय भी वीडियो अपलोड करेंगे ही सबका एक साथ मिला करके, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा पार्ट है, पार्ट बाय पार्ट वीडियो हमें अपलोड करना होगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्या नॉलेज मिला कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ।